Morning everyone, myself Sarita Chauhan. Today I will teach you English grammar. Please let's open your books. Students, English grammar में आज हम पढ़ेंगे chapter number 19, asking questions. Questions के बारे में पूछते हैं ना, आस्किंग मीन्स पूछना, तो आस्किंग क्वेश्चंस इसमें हमारा टॉपिक है आस्किंग क्वेश्चंस। देखिए, a question begins with a capital letter and ends with a question mark. तो जो आपने देखा क्वेश्चंस होते हैं वो हमेशा कैपिटल लेटर से शुरू होते हैं। कैपिटल लेटर मीन्स जो बड़ी वाली अल्फ़ाबेट होती है उसे कैपिटल लेटर कहते हैं। ओके, तो जो क्वेश्चन होता है वो हमेशा कैपिटल लेटर से स्टार्ट होता है और जब वो ख़त्म होता है तो उसके पीछे क्वेश्चन मार्क लगता है। क्वेश्चन मार्क का साइन कैसा होता है? क्वेश्चन मार्क का साइन इस तरह से होता है। ओके, एग्जाम्पल देखिए, what is your name, आपका नाम या तुम्हारा नाम क्या है। तो देखिए ये कैपिटल लेटर से स्टार्ट हुआ है और इसके लास्ट में ये देखिए क्वेश्चन मार्क लगा है। Who is she, वह कौन है। हुज बुक is this, ये बुक किसकी है। Which is your book, तुम्हारी बुक कौन सी है। Do you like milk, क्या तुम्हें दूध अच्छा लगता है। क्योंकि इसमें आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, आपका नाम क्या है, ठीक है, आपको दूध अच्छा लगता है, आपकी बुक कौन सी बुक आपकी है। ओके, तो देखिए क्वेश्चन जो वर्ड्स होते हैं, जब हम क्वेश्चन देखते हैं तो वो हमेशा कैपिटल लेटर से स्टार्ट होता है और लास्ट में उसके क्वेश्चन मार्क लगाया जाता है। ओके, एक्सरसाइज देखिए, fill in the blanks with the question words given in the brackets. ये देखिए आपके यहाँ फिलअप दिए हैं और इनको फिल करने के लिए यहाँ ब्रैकेट्स में क्वेश्चन वर्ड्स दिए हैं। सेंटेंस के अकॉर्डिंग यहाँ पर इन वर्ड्स को फिल करना है। तो फर्स्ट आपका है old are you. Old are you means जब हम आपसे पूछते हैं आप कितने साल के हैं तो क्या लगाएंगे, how old are you या व्हाट और what old are you. तो हम ये पूछते हैं आप कितने साल के हैं और व्हाट माने होता है क्या, ठीक है। तो यहाँ पे लगेगा how, how old are you.
Does the vacation begin? Vacation begin मतलब वेकेशन क्या होता है? छुट्टियाँ। छुट्टियाँ शुरू हो रही हैं तो क्या कहेंगे? वाई, क्यों छुट्टियाँ शुरू हो रही हैं या छुट्टियाँ कब शुरू हो रही हैं? वाई मीन्स होता है क्यों और when means कब, तो लगाएंगे when does the vacation begin. Next, won the first prize in English. English में फर्स्ट प्राइज जीता तो किसने जीता? तो वॉट माने क्या और हु माने किसने हो जाएगा। तो वॉट लगाएंगे या हु, तो लगेगा हु कि इंग्लिश में फर्स्ट प्राइज किसने जीता। वर you late yesterday, तो वाई लगाएंगे या विच। विच माने पूछते हैं आपको कौन सी, विच माने चॉइस आता है विच, और वाई माने आप क्यों लेट थे, तो इसलिए हम यहाँ वाई लगाएंगे। Why were you late yesterday. Many पैसे मेक ए रुपी, कितने पैसे मिलके एक रुपी बनाते हैं, तो how means कितने और व्हेन माने कब, तो लगाएंगे how. Time is it, time कितना हुआ है, is it मतलब टाइम क्या है, तो विच लगाएंगे कौन सा टाइम हुआ है या वॉट लगाएंगे कि क्या टाइम हुआ है, तो यहाँ पे हम वॉट लिखेंगे कि क्या टाइम हुआ है। गर्ल ब्रोक द ग्लास, लड़की ने ग्लास तोड़ दिया, तो वाई लगाएंगे या विच लगाएंगे। वाई माने क्या और विच माने कौन सी गर्ल, मतलब which girl broke the glass, कौन सी गर्ल ने ग्लास तोड़ा है। Are you going, तो what are you going या where are you going. What means क्या, वेयर मीन्स कहाँ, तो क्या कहते हैं, पूछते आप कहाँ जा रहे हैं, तो where are you going. Subject do you like the most, which लगाएंगे या हाउ. तो अगर हम आपसे पूछते हैं आपको कौन सा सब्जेक्ट पसंद है, तो कौन के लिए विच और how means मैंने कितने, तो which subject do you like the most. Are the clouds black, which cloud या वाई क्लाउड पूछ रहा है, क्या क्लाउड्स ब्लैक हैं, तो इसलिए why are the clouds black, ये क्लाउड्स काले क्यों हैं। नेक्स्ट पेज पे देखिए, Frame questions for the following answers. यहाँ पे देखिए आंसर्स दिए हैं, आपको इनके क्वेश्चंस बनाने हैं, ठीक है। तो फर्स्ट आपका दिया है my father is a lawyer, मेरे फादर लॉयर हैं। तो इसका क्वेश्चन बनाएंगे। क्वेश्चन कैसे पूछेंगे? जब हम किसी से क्वेश्चन पूछते हैं तभी हमें आंसर मिलता है। तो what is your father, तो जब what is your father हम पूछेंगे, जैसे हम पूछते हैं what is your name, तो आप आंसर क्या देते हैं? My name is, जो आपका नेम होता है वो अपना नेम बताते हैं। तो इसी तरह से आंसर दिया my father is a lawyer, तो क्वेश्चन इसका बनेगा what is your father, तब आप आंसर में बताएंगे my father is a lawyer, कि आपके पापा क्या हैं, तो मेरे पापा एक लॉयर हैं। इस तरह से नेक्स्ट देखिए, you can use my eraser, तुमने मेरी इरेजर यूज़ की है, तो क्वेश्चन होगा can is use your eraser. Okay, John is my friend, John मेरा फ्रेंड है, तो who is your friend, तब आंसर देंगे John is my friend. I live at 12 New Road, कि वो कहाँ रहता है, 12 न्यू रोड पर रहता है। तो उसका क्वेश्चन बनेगा वेयर do you live, तुम कहाँ रहते हो। Next, I like to play football, मुझे फुटबॉल खेलना पसंद है। तो what do you like to play, तुम्हें खेलना क्या पसंद है, तब आप आंसर देंगे ना I like to play football. तो what do you like to play. My test is on Tuesday, मेरा टेस्ट ट्यूसडे को है। तो उसका क्वेश्चन बनेगा when is your test, तुम्हारा टेस्ट कब है, तब तुम बताओगे my test is on Tuesday. तो स्टूडेंट्स यहाँ पे आपका ये चैप्टर फिनिश हो गया है। ये आपका चैप्टर नंबर 19 आस्किंग क्वेश्चंस। प्लीज़ वीडियो को ध्यान से देख के समझें। I hope you enjoy my class. Have a nice day.